हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Inner Peace में। दोस्तों, हम अपनी पहल UK MCQ के आज नवा वीडियो आपके सामने लेके आए हैं। इस वीडियोज़ में दोस्तों हम समूह ग, उत्तराखंड राजकीय पर्यवेक्षक, VDO, NT, forest ranger, पटवारी, लेक्चरार और उत्तराखंड की जितने भी एग्जाम्स होते हैं सभी के क्वेश्चंस को लेते हुए आपके सामने लेके आए हैं। चलिए दोस्तों आगे बात करते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले हम लोग thank you कहना चाहेंगे मनोज रावत जी का, संतोष त्रिपाठी जी का, जया श्रीवास्तव जी का, संदीप तोमर जी का, कोमल वल्दिया जी का, हरि चौहान जी और सुरेश चौहान जी का, पारुल चौधरी जी और संध्या खनका जी का। आप सभी लोगों ने हमें बहुत अच्छे से कमेंट्स दिए हैं। दोस्तों आपके कमेंट हमारे लिए बड़े ही वैल्यूएबल हैं। इनके बेस पे हमें पता चलता है कि हम कैसे वीडियो बना रहे हैं और आपको कैसे वीडियो की ज़रूरत है। तो दोस्तों इसी तरीके से प्यारे प्यारे कमेंट्स हमें करते रहिए। चलिए आप शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन। निम्नलिखित वृक्षों में से कौन उत्तराखंड में लीसे का मुख्य स्रोत है? ये क्वेश्चन देखिए दोस्तों, 2015 में ये भी आया हुआ था समूह में कि <clears throat> निम्नलिखित वृक्षों में से कौन उत्तराखंड में लीसे का मुख्य स्रोत है? लीसा, ए तून, शीशम, चीड़ या बाज। दोस्तों चार ऑप्शन है और इसका आंसर दोस्तों है चीड़। चलिए दोस्तों इसके बारे में थोड़ी सी बात जानें। दोस्तों चीड़ जो है उत्तराखंड में बहुतायत में पाए जाने वाला एक पेड़ है। चीड़ के वृक्ष इस तरीके से होते हैं और अगर आप कभी उत्तराखंड में भ्रमण पे गए हो तो आपने चीड़ के तने में इस तरीके से देखा होगा और उसके नीचे ये जमा करने के लिए, तो एक्चुअली चीड़ से दोस्तों एक चिपचिपा और ज्वलनशील पदार्थ निकलता है जिसे लीसा कहा जाता है। इसका उपयोग स्थानीय लोग जो होते हैं दोस्तों ज्वलनशील पदार्थ के रूप में भी करते हैं और साथ ही साथ इसका बड़ा ही औषधीय महत्व भी है दोस्तों। ये कुछ बातें थी। और अभी हाल ही में जब उत्तराखंड में भयानक आग लगी थी तब चीड़ बहुत न्यूज़ में रहा था, क्योंकि चीड़ जो है एक तो दोस्तों पानी को सुखा देता है। ऐसा कहते हैं कि जहाँ चीड़ के जंगल होते हैं वहाँ पानी नहीं होता। और दूसरी बात ये होती है कि चीड़ की जो पत्तियाँ जिन्हें स्थानीय भाषा में पिरूल कहते हैं वो जब ढल जाती हैं और तो सूख जाती हैं तो बहुत ही ज़्यादा ज्वलनशील होती हैं। तो इस पर एक क्वेश्चन भी उठा था कि वन विभाग ने इस पिरूल को एकत्रित नहीं करवाया था और वनों से नहीं हटाया था। ये कुछ बातें थी दोस्तों। तो आंसर है चीड़। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। <clears throat> क्वेश्चन नंबर दो, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की? क्वेश्चन ध्यान से समझिए कि राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की। Option A Mahatma Gandhi, Indira Gandhi, A O Hume या इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन कांग्रेस की स्थापना किसने की, तो इसका आंसर दोस्तों है ए ओ ह्यूम। कैसे? अगर देखें तो कांग्रेस की स्थापना दोस्तों दिसंबर अठारह सौ पिचासी ईस्वी में हुई थी। तो अगर आप ऑप्शंस को देखें तो महात्मा गांधी उसमें इतने राजनीति में सक्रिय नहीं थे कि कोई इतना बड़ा संगठन बना पाते, और उनकी उम्र ही क्या होती होगी, और इंदिरा गांधी तो उसमें पे शायद पैदा भी ना हुई हूँ। तो इस हिसाब से या तो इनमें से डी डी ऑप्शन सही होगा या ए ओ ह्यूम, अगर आपको नहीं पता है। लेकिन क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपको पता होना चाहिए। आइए देखते हैं। कांग्रेस की स्थापना दोस्तों दिसंबर अठारह सौ पचासी ईस्वी में बहत्तर राजनीतिक कार्यकर्ता थे दोस्तों। बेसिकली कहा जाए तो बहत्तर वकील थे दोस्तों, इन लोगों ने मिलकर मुंबई में की थी। और इसमें एक अंग्रेज आईसीएस अधिकारी, उनका नाम था ए ओ ह्यूम, ने बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी दोस्तों। तो ए ओ ह्यूम आज का आंसर है। अब कुछ बातें दोस्तों कि कांग्रेस के अधिवेशन कभी-कभी एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, हम कुछ इंपॉर्टेंट अधिवेशन को जो वार्षिक अधिवेशन है उन पर ध्यान देते हैं। तो देखिएगा दोस्तों, याद करने का कोशिश कीजिएगा, पूरे याद कीजिएगा। पहला कांग्रेस का अधिवेशन दिसंबर अठारह सौ पिचासी में हुआ, जब कांग्रेस बनी, वो हुआ मुंबई में, और इसके अध्यक्ष बने व्योमेश चंद्र बनर्जी। बहुत इंपॉर्टेंट नाम है व्योमेश चंद्र बनर्जी, कांग्रेस के पहले अधिवेशन के अध्यक्ष। दोस्तों दूसरा अधिवेशन होता है ठीक अठारह सौ छियासी ईस्वी में, और वो होता है कोलकाता में। मुंबई के बाद कोलकाता, क्योंकि उन दिनों कोलकाता बहुत एक्टिव था पॉलिटिकली, और इसकी अध्यक्षता करते हैं दादा भाई नौरोजी, बहुत बड़ा नाम थे। दोस्तों एक चीज़ और याद कीजिएगा, अठारह सौ छियासी से ठीक 20 वर्ष बाद, मतलब 1906 ईस्वी में भी यही अधिवेशन कलकत्ता में होता है कांग्रेस का। देखिए छियासी में भी दूसरा अधिवेशन हुआ कोलकाता में, और 1906 में जो अधिवेशन होता है, नंबर से मतलब नहीं है, वो भी कलकत्ता में, और इसकी अध्यक्षता भी दादा भाई नौरोजी ने की। तो याद कीजिएगा अठारह सौ छियासी के दूसरा अधिवेशन दादा भाई नौरोजी, और उसके 20 साल बाद 1906 ईस्वी में भी कलकत्ता में ही हुआ दादा भाई नौरोजी। इंपॉर्टेंट क्यों था? क्योंकि 1906 में जो हुआ था इसमें पहली बार दादा भाई नौरोजी ने स्वराज शब्द की की मांग उठाई। स्वराज नामक जो भी पहली बार अगर आती है बात तो कब आती है? 1906 में। और ये इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि 1905 में बंगाल विभाजन होता है और स्वदेशी आंदोलन होता है, तो उसके बाद कांग्रेस में गरम दल और नरम दल लगभग टूटने को आ गया था। ये दादा भाई नौरोजी ही थे, वो अध्यक्ष बने तो ये चुपचाप बैठे रहे दोनों दल, तो इसलिए भी इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा अधिवेशन खत्म। तीसरा अधिवेशन तीसरे साल अठारह सौ सतासी में हुआ, मद्रास कह लीजिए या अब के चेन्नई में हुआ। और ये इसलिए इंपॉर्टेंट था कि बदरुद्दीन तैयब जी इसके अध्यक्ष थे, जो पहले मुस्लिम अध्यक्ष बने कांग्रेस के। तो तीन तो लगातार हो गए, उसके बाद चौथा ये हो गया पहली बार स्वराज वाला 20 साल बाद। <clears throat> 1906 में कलकत्ता में अधिवेशन हुआ दोस्तों। कहानी ये हुई कि गरम दल और नरम दल दोनों चाह रहे थे कि स्वदेशी मूवमेंट को जो है वो क्या करें, अपने अपने हिसाब से चलाएं, लेकिन दादा भाई नौरोजी की वजह से दोनों चुप रहे। 1907 की बात आई अगले साल सूरत में, और अध्यक्ष बने रास बिहारी बोस, और यहीं पर उन पर किसने जूता मार दिया और गरम दल और नरम दल टूट गए, कांग्रेस का विभाजन। तो ये चार आपको याद हो जाने चाहिए दोस्तों अब तक। इसके बाद 1907 के <coughs> ठीक 10 साल बाद 1917 ईस्वी बहुत इंपॉर्टेंट है, कांग्रेस को वो भी कलकत्ता अधिवेशन। देखिए कलकत्ता अधिवेशन में तीन बातें हो गई, दादा भाई नौरोजी, पूर्ण स्वराज, और तीसरा कलकत्ता अधिवेशन 1917 में पहली महिला अध्यक्ष मिली श्रीमती एनी बेसेंट, विदेशी मूल की थी, पहली मनी। उसके बाद 1924 ईस्वी में बेलगाम में जो अधिवेशन था बहुत इंपॉर्टेंट था दोस्तों, बेलगाम कर्नाटका में है।
इसमें महात्मा गांधी इसके अध्यक्ष हुए और अपने पूरे जीवन में महात्मा गांधी एक ही बार कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे, वो 1924 में था। याद कीजिएगा, महात्मा गांधी एक ही बार कांग्रेस के अध्यक्ष बने, वो था 1924 में, वो भी बेलगांव के उसकी बेलगांव में वो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था वार्षिक। और ठीक उसके एक साल बाद कांग्रेस में 1925 में जब कानपुर में अधिवेशन हुआ, चाहे जगह याद ना भी हो, तो गांधी जी के नेक्स्ट ईयर में कांग्रेस में एक और माइलस्टोन हुआ, श्रीमती सरोजनी नायडू अध्यक्ष बनी और भारत की प्रथम प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष बनी। ये भी एक इंपॉर्टेंट है। तो 1917 में जब बनी तो वो, वो भी प्रथम महिला थी, लेकिन वो विदेशी महिला और पहली महिला, और प्रथम भारतीय महिला कही जाए तो वो कौन है? 1925 सरोजनी नायडू है। उसके बाद दोस्तों हम सिर्फ अंतिम याद करेंगे उन्नीस सौ उनतीस, वो लाहौर में हुआ था और जवाहरलाल नेहरू उसके अध्यक्ष थे। उन्होंने उसमें पूर्ण स्वराज्य की मांग की थी। ये याद रखिए, पूर्ण स्वराज की मांग लाहौर अधिवेशन से उन्नीस सौ उनतीस में की थी। तो ये कुछ कांग्रेस के बारे में है, इसे याद कर लीजिए दोस्तों। इसी तरीके से कम से कम इतने अधिवेशन आप जरूर याद कीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> एक हिंदी का क्वेश्चन आया था दोस्तों, वीर पुत्र को जन्म देने वाली स्त्री के लिए एक शब्द है, क्या शब्द है? ऑप्शन नंबर ए वसुंधरा, माते, वीर प्रसु, इनमें से कोई नहीं। वसुंधरा दोस्तों धरती माँ को कहते हैं। माते जो होता है दोस्तों माँ के लिए शब्द प्रयोग होता है। वीर प्रसु जो शब्द प्रयोग होता है दोस्तों वीर पुत्र को जन्म देने वाली स्त्री के लिए होता है, तो इसका ऑप्शन सी है। हिंदी के क्वेश्चंस भी दोस्तों आपको तैयार करने होंगे। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर चार था, एम्स नई दिल्ली का निर्माण किस वर्ष किया गया? ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ इकचालीस, इनमें से कोई नहीं। चार ऑप्शन, और इसका आंसर है दोस्तों उन्नीस सौ छप्पन। आइए देखते हैं कैसे। एम्स जो है दोस्तों अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान, All India Institute of Medical Science, इसका सृजन 1956 में संसद के एक अधिनियम से हुआ है। पार्लियामेंट ने अपने जो है अधिनियम से इसका किया है, तो ये इसका आंसर हो गया दोस्तों। ये बेसिकली इसका उद्देश्य क्या है कि डिग्री स्नातक और स्नातकोत्तर में चिकित्सा की जो शिक्षा है उसके टीचिंग का पैटर्न विकसित करना है और एक यूनिफॉर्म टीचिंग लानी है डॉक्टर्स के लिए इंडिया में। ये कुछ इसका पर्पज है। इलाज तो करना ही है दोस्तों, एपेक्स बॉडी इलाज करने की एम्स। अब सरकार ने दोस्तों 2012 में एक नया काम किया। 2012 तक तो हमारे पास एक ही एम्स था, 2012 में सरकार ने छः और नए एम्स को पूरे भारत में स्थापित करने के लिए किए। दोस्तों ये बड़े इंपॉर्टेंट हैं, आगे बढ़ते हैं कि ये क्यों इंपॉर्टेंट देखते हैं। 1956 में तो नई दिल्ली में हमने एक एम्स बना दिया था, दिल्ली में कह लीजिए। उसके बाद ये छः जो है 2012 में बने दोस्तों। तो इनमें जो एक इंपॉर्टेंट है वो है ऋषिकेश, वो उत्तराखंड में है और 2012 में बना। ये इंपॉर्टेंट है, ये आ सकता है। तो कब ये बनाया सरकार ने? तो 2012 में। इसके अलावा मध्य प्रदेश में भोपाल में बनाया, वो भी 2012 में। उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में बनाया 2012 में। राजस्थान के जोधपुर में बनाया 2012 में। बिहार की पटना में बनाया 2012 में और छत्तीसगढ़ के रायपुर में।
तो दोस्तों कुछ याद करें ना करें, ये जरूर इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मुल्ला मुल्ला पेरियार बांध भारत के किस राज्य में स्थित है? बड़ा ही न्यूज़ में रहा है दोस्तों पीछे काफ़ी है। महाराष्ट्र, उड़ीसा, केरल और असम। अगर आप मुल्ला पेरियार नाम अगर आपने पढ़ा हो तो ठीक है, नहीं तो इसका आंसर है केरल। आइए देखते हैं दोस्तों क्या इसके बारे में क्या स्टोरी है। मुल्ला पेरियार बांध जो है दोस्तों बेसिकली ये अगर देखा जाए तो हमारा आज़ादी से पहले की बात है। इवन अठारह सौ पचानवे में इसका निर्माण हो गया था, अठारह सौ सतासी से शुरू होता है ये मुल्ला पेरियार बांध है। ये मद्रास जो प्रेसिडेंसी थी वहाँ पर इसका ये बनाया गया था और इसके निर्माणकर्ता जो थे वो थे जॉन पेनीक्विक, नाम याद कीजिएगा जॉन पेनीक्विक, इन्होंने इसे निर्माण करता थे और अठारह सौ पचानवे बना। तो उसमें तो तमिलनाडु और केरला एक ही राज्य थे दोस्तों, लेकिन जब तमिलनाडु और ये पेरियार नदी पे बनाया, इंपॉर्टेंट है किस नदी पे बनाया, पेरियार, मुल्ला पेरियार। और अब इसमें इश्यू क्या है कि ये आता है तो केरल, केरल पर, पेरियार नदी पर केरल में बना हुआ है, लेकिन इसको संचालित और इसका मेंटेनेंस का काम कौन करता है, तमिलनाडु करता है और बहुत फायदा तमिलनाडु को होता है। लेकिन इसके साथ इशू क्या है कि इस बात का जो ढलान है या झुकाव क्षेत्र है वो केरल की ओर है और अब ये बांध कितना पुराना हो चुका है तो इसके सिक्योरिटी संबंधी इश्यूज केरल को आते हैं और वो इसके तो इस दोनों पर, इसके जल भरने की स्थिति पर तमिलनाडु और केरल दोनों सरकारें जो हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया तक भी जा चुकी हैं और ये इसकी इंपॉर्टेंस है। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन, भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस नाम के एक वेब मंच का शुरुआत का शुभारंभ किया है? वेब मंच, वेब मंच देखते हैं दोस्तों क्या क्या है फिर हमारे पास। G O V dot in, G O V dot O R G dot in, my G O V dot N I C dot in या O R G dot N I C dot in. तो दोस्तों आपने बहुत बार मोदी जी को सुना भी होगा my gov dot N I C dot in, तो इसका आंसर सी है। आइए देखते हैं ये my gov, my government dot N I C dot in, इस पर उन्होंने शुरुआत की, तो आंसर सी। दोस्तों कुछ बातें बता दें, अगर कहीं पर भी अगर जी ओ वी लगा है तो ये जो वेब है गवर्नमेंट की वेब है दोस्तों, देखिए ध्यान दीजिए। अगर कहीं पर ओ आर जी लगा है तो इसका मतलब है ये ऑर्गेनाइजेशन, संगठन से संबंधित है वेबसाइट है दोस्तों। तो दोस्तों ये कुछ था छठा। सातवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। पंद्रहवीं जनगणना के अनुसार भारत में सबसे अधिक आबादी वाला राज्य कौन सा है? पंद्रहवीं जनगणना दोस्तों 2011 में हुई थी भारत में। उत्तर प्रदेश, दिल्ली, महाराष्ट्र या बिहार? इसका आंसर लगभग सारे लोग बता देंगे कि ये उत्तर प्रदेश है। चलिए आइए थोड़ा सा इसके बारे में जानते हैं। जो हमारी पंद्रहवीं जनगणना हुई वो 2011 में हुई दोस्तों, ठीक है। इसके जनगणना आयुक्त जो थे वो थे सी चंद्रमौली, याद कीजिएगा सी चंद्रमौली। इसके आधार पर देश की जो आबादी आई थी लगभग 121 करोड़ आई थी और उत्तर प्रदेश की आबादी 20 करोड़ के आसपास।
थोड़ी बीस करोड़ से कुछ लाख कम थी, ये आई थी और सबसे बड़ा राज्य बना था आबादी के आधार पर। और साक्षरता दर की बात करें तो इससे पहले अगर हम चौदहवीं को जनगणना को देखें तो हमारी साक्षरता चौंसठ प्रतिशत थी और पंद्रहवीं जनगणना में हमारी साक्षरता दस प्रतिशत का इजाफा होकर चौहत्तर प्रतिशत, सेवेंटी फोर परसेंट हो गई है। और इस जनगणना का जो मैस्कट था वो था एक प्रगणक शिक्षिका। देखिए ये शिक्षिका को बनाया हुआ प्रगणक शिक्षिका इसका मैस्कट था। हो सकता है क्वेश्चन आ जाए। दोस्तों इससे ज़्यादा हम जनगणना के बारे में एक स्पेशल वीडियो आपके सामने अगले दो तीन दिन में लाने वाले हैं, उसमें बताएंगे। तो ये क्वेश्चन भी क्लियर हो गया, तो आंसर हो गया उत्तर प्रदेश। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन, जिला न्यायालय, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट और अधीनस्थ न्यायालयों पर कौन नियंत्रण रखता है, मतलब उनकी कंट्रोलिंग कौन करता है। Question number A, option number A जिला सत्र न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय मतलब सुप्रीम कोर्ट, उच्च न्यायालय मतलब हाई कोर्ट और या सेंट्रल गवर्नमेंट। दोस्तों इसका आंसर है उच्च न्यायालय। अच्छा दोस्तों, इसको जानने से पहले एक चीज़ तो याद रखिएगा कि आपने पढ़ा भी होगा, नहीं पढ़ा तो सुनिए, भारत में जो न्यायालय हैं या जो जुडिशरी है वो स्वतंत्र है, तो कभी भी सरकार का तो उसमें हस्तक्षेप हो ही नहीं सकता। तो ये डी ऑप्शन तो आपका अपने आप बाहर हो जाता है। और क्योंकि जिला न्यायालय है तो जिला सत्र न्यायालय नाम की कोई चीज़ उसको नियंत्रण करने वाली नहीं है। अब बच गए सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय। तो भारत में अगर आप देखते हैं तो इन दो में से आपको आंसर लगाना है। तो देखिए यहाँ पर थोड़ा सा देखते हैं, भारत की जो न्याय व्यवस्था है वो एकल न्याय व्यवस्था है, मतलब न्याय के सर्वोच्च शिखर पर बैठी हुई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया, सर्व-, सर्वोच्च न्यायालय, और उसके नीचे बैठे हुए हैं उच्च न्यायालय जो राज्यों में अपेक्स बॉडी है न्याय देने वाले, और उनके ही नीचे होते हैं जिला न्यायालय और अधीनस्थ न्यायालय। तो इसलिए जिला और अधीनस्थ न्यायालय उच्च न्यायालय के कंट्रोल में आते हैं। दोस्तों ये क्वेश्चन कुछ ट्रिकी था और इस तरीके से आपको बनाना था, तो आंसर उच्च न्यायालय हो गया। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, उत्तराखंड का गांधी के नाम से किसे जाना जाता है? इनमें से गुमानी पंत को, इंद्रमणि बडोनी जी को, हेमवती नंदन बहुगुणा को या पंडित नारायण दत्त जोशी जी को। अब आइए दोस्तों बात करते हैं इन चारों ऑप्शंस में से, तो आंसर इसका है इंद्रमणि बडोनी जी। आइए देखते हैं कैसे। इंद्रमणि बडोनी को उत्तराखंड का गांधी भी कहा जाता है। 1953 की कहानी यह है दोस्तों कि ये पैदा हुए और गढ़वाल में पैदा हुए थे और वहीं पे अपने और शिक्षित आदमी थे। तो जब 1953 में गांधी जी की शिष्या थी मीराबेन, जिनके बारे में हमने पहले भी डिस्कस किया है हिस्ट्री में, वो टेहरी गई और गाँव में घूमने लगी, तो उन्हें वहाँ पे कोई शिक्षित लोग नहीं मिले, तो उन्हें सबसे पहले वहाँ पे इंद्रमणि बडोनी जी मिले। जब उन्होंने मीराबेन से बात की बडोनी जी से, वो बड़े प्रभावित हुए दोस्तों, और उन्होंने सामाजिक कार्यों की ओर अपना इनिशिएटिव लेना शुरू किया और वो गांधीवादी तरीके से ज़्यादा ही प्रभावित हुए। ये हैं इंद्रमणि बडोनी जी। और उसके बाद दोस्तों ये फेमस हुए उत्तराखंड को पृथक राज्य बनाने के लिए। इन्होंने लोगों में जागरूकता पैदा करने के लिए नाइनटीन एटी एट, उन्नीस सौ अट्ठासी में 105 दिनों की पैदल यात्रा की थी दोस्तों, तवा घाट से लेकर देहरादून, पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट के अंतिम तवा घाट से देहरादून तक 105 दिनों की पैदल जनसंपर्क यात्रा की और फेमस हुए।
इवन बीबीसी ने अपने शब्दों में इनके लिए कहा था, यदि आपको अपने जीवित चलते फिरते गांधी को कहीं देखना है तो उत्तराखंड की धरती पर जाइए, वहाँ गांधी आज भी अपने अहिंसक गांधीवादी तरीके से विराट जन आंदोलनों का नेतृत्व कर रहा है। ये हैं इंद्रमणि बड़ौनी जी दोस्तों। उन्नीस <clears throat> आगे बढ़ते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर दसवां, भारत का सबसे लंबा पुल किन दो राज्यों के मध्य बनाया गया? करंट से क्वेश्चन है दोस्तों। नागालैंड और मणिपुर, असम और नागालैंड, असम और अरुणाचल, मणिपुर और अरुणाचल। देखिए सारे नॉर्थ ईस्ट के स्टेट हैं और हमें अभी न्यूज़ में पता भी है कि नॉर्थ ईस्ट में एक भारत का सबसे लंबा नया पुल बन के तैयार हुआ है। इसका आंसर दोस्तों सी है, असम और अरुणाचल प्रदेश। आइए थोड़ा सा इसके बारे में जानते हैं। इस पुल का नाम भूपेन हजारिका या ढोला सदिया सेतु भी रखा गया। भूपेन हजारिका वहाँ के एक बहुत फेमस जो थे गायक थे और राज्यसभा के मेंबर भी थे। भूपेन हजारिका, उनकी मृत्यु हो चुकी है। और ढोला सदिया, ढोला और सदिया, सदिया असम में है और ढोला जो है अरुणाचल में है। ढोला सदिया सेतु उनके एरिया की वजह से रखा गया है। ये सबसे लंबा पुल है दोस्तों और इसकी लंबाई नौ दशमलव एक पाँच, सवा नौ दशमलव एक पाँच किलोमीटर है दोस्तों। और ये लोहित नदी पर बनाया है, जो कि ब्रह्मपुत्र की मुख्य सहायक नदी है दोस्तों। ब्रह्मपुत्र पर नहीं बनाया, लोहित नदी पर बनाया। और ध्यान रखिएगा दोस्तों, एक छोर अरुणाचल प्रदेश में है और दूसरा छोर असम में है। इसका उद्घाटन मई 2017 में प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया। ये पिक देखिए, ये भारत का सबसे लंबा पुल है। भूपेन हजारिका पुल कह लीजिए या ढोला सदिया पुल कह लीजिए। तो भूपेन हजारिका फेमस हैं अपने एक गाने के लिए, वो गंगा बहती हो क्यों, शायद आपको अब याद भी आ गया हो उनके बारे में। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। मैती आंदोलन का उद्देश्य क्या है? क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या था? वृक्षारोपण को बढ़ावा देना, जल संरक्षण को बढ़ावा देना, पेड़ों के कटान को रोकना है, महिलाओं की शिक्षा को बढ़ावा देना। दोस्तों अगर आपने मैती देखा हो तो ठीक है, नहीं तो आप हमारे U K S thirteen history का लेटेस्ट वीडियो देखिए, उसमें हमने सारे आंदोलन क्लियर किए हैं। तो इसका आंसर है दोस्तों वृक्षारोपण को बढ़ावा देना। आइए थोड़ा सा इसके बारे में जानते हैं, ज़्यादा आप यू के एस थर्टीन हिस्ट्री के वीडियोज़ देखिए दोस्तों। दोस्तों यहाँ पर एक बात और बोलना चाहते हैं कि एम सी क्यू सीरीज़ के अलावा हमने हिस्ट्री के लिए यू के एच सीरीज़ से तेरह से चौदह वीडियो बनाए हैं, ज्योग्राफी सीरीज़ के वीडियोज़ बनाए हैं, आप उन्हें भी जरूर देखिए दोस्तों, एग्जाम में आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होंगे वो। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैती आंदोलन का उद्देश्य था वृक्षारोपण को बढ़ावा देना, जैसे कि ऑप्शन ए इसका आंसर है। आगे दोस्तों हुआ क्या था कि एक इसके जनक जो है कल्याण सिंह रावत थे, जो हैं, जो कि एक टीचर थे। अब उन्होंने किया क्या 1996 में दोस्तों, वो क्या किया कि एक शैक्षिक भ्रमण में अपने स्कूल ग्वालदम से महिला युवतियों को, लड़कियों को लेके गए, कहाँ, बेदनी बुग्याल। अब जब बेदनी बुग्याल में जाके उन्होंने देखा कि लड़कियों का यार बड़ा इंपॉर्टेंट रोल हो सकता है पर्यावरण और वनों के बचाव में, तो उनके मन में ये मैती नाम की चीज़ आई। मैती माने बेसिकली यहाँ होता है माई का, तो उन्होंने वहाँ से मैती कॉन्सेप्ट शुरू किया। मैती में करते क्या हैं, जब लड़कियों की शादी होती है तो उसमें एक मैती नाम का भी एक रस्म कर देते हैं, जिसमें लड़का और लड़की दोनों मिला के एक पेड़ लगाते हैं और लड़की के माँ बाप उस पेड़ के रख रखाव को काम करते हैं। ये इतना सफल हुआ दोस्तों कि आज बाकायदा लोग शादी के पोस्टर में मैती का को छपा रहे हैं। तो ये कुछ थी दोस्तों मैती आंदोलन के बारे में।
तो दोस्तों आज हमने बात की अपनी इस वीडियो में कुछ क्वेश्चंस के बारे में, आपके लिए फ़ायदेमंद रहे होंगे। और अगले वीडियो के एम सी क्यू टेन में हम ऐसे ही कुछ क्वेश्चंस और उनके बारे में डिस्कशन को लेके हम आपके सामने हाजिर होंगे। दोस्तों आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए हमारे channel inner peace. Thank you दोस्तों, thank you for watching.